नमस्कार, मैं उमेश कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का अपने YouTube channel HK knowledge and more पर। मैं एग्रीकल्चर साइंस से रिलेटेड एक नया टॉपिक लेके आया हूं जो फिजिक्स पोर्शन का है। आज मैं बात करूंगा coefficient friction और angle of friction के बारे में, दोनों में क्या रिलेशनशिप होता है ये भी मैं बत, बताऊंगा आपको, ठीक है, इस वीडियो के माध्यम से। इस वीडियो में मैं अगर समय रहा तो एंगल ऑफ रिपोज भी बताऊंगा, अर्थात विराम कोण के बारे में भी चर्चा करूंगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो, घर्षण गुणांक, घर्षण कोण और इन दोनों में संबंध, ठीक है। Coefficient friction, angle of friction, दोनों में रिलेशन और दोनों के लिए व्यंजक, ये पूरा कंप्लीट अकाउंट मैं आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं। आज इस वीडियो को बड़े गौर से देखिए, ध्यान से देखिए, आखिरी तक देखिए, कहीं ऐसा ना हो कि कोई पॉइंट आपसे चूक जाए। coefficient friction, ठीक है, ये पहला मुद्दा मेरा पहला पॉइंट आज का, ठीक है। इसके बाद जो सेकंड पॉइंट होगा आज का, वो सेकंड पॉइंट होगा, आ, अभी मैंने कहा था angle of friction, angle of friction, ये हो गया सेकंड पॉइंट आज का, ठीक है। दोनों में मैं रिलेशन भी बताऊंगा, ठीक है। अगर समय रहा तो एक और आगे मैंने कौन बताया है उसके बाद, लेकिन फिलहाल मैं उसकी चर्चा भी नहीं कर रहा हूं। मैं यहां से शुरू करता हूं coefficient friction से, angle of friction से, ठीक है। आपने इससे पहले वीडियो देखे होंगे, मैंने उसमें फ्रिक्शन के बारे में चर्चा किया है। नॉर्मली सामान्य इंट्रोडक्शन देखिए मैंने बताया है कि कैसे क्या होता है फ्रिक्शन, किस वजह से होता है फ्रिक्शन, क्या होता है फ्रिक्शन फोर्स, क्या होता है लिमिटिंग फ्रिक्शन, क्या होता है static and then dynamic friction, types of friction के बारे में मैंने चर्चा किया था, जहां पर स्लाइडिंग और रोलिंग प्रकार का फ्रिक्शन आपको पढ़ने को मिला था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो मैं निवेदन करूंगा, आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप वो वीडियो पहले देख लें ताकि ये पॉइंट आपको क्लियरली समझ में आ जाए, ठीक है। वीडियो समझ में आता है, पसंद आता है आपको तो वीडियो को प्लीज़ like करें, share करें, और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो फ़ायदा आपको होगा, नए वीडियो की जानकारी आपको तुरंत और त्वरित मिल जाएगी। इसी प्रकार के वीडियो मैं पर डे, प्रत्येक दिन के अंतराल में अपलोड करते जाता हूँ ये वीडियो, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, फ़ायदा आपको होगा। तो शुरू करते हैं coefficient friction, <clears throat> घर्षण गुणांक। घर्षण गुणांक, घर्षण आपने देखा कि दो संपर्क तलों के बीच लगने वाले सीमांत सॉरी घर्षण बल को हम लोग घर्षण कह रहे थे। मतलब हमको पता होना चाहिए कि दो संपर्क तलों के बीच लगने वाला सीमांत घर्षण बल, कौन से घर्षण बल? सीमांत घर्षण बल, लिमिटिंग फ्रिक्शन फोर्स, अभिलंब प्रतिक्रिया बल के अनुक्रमानुपाती होता है, ठीक है। coefficient friction, इसको नोट कर देता हूं मैं आपके लिए। दो संपर्क तलों के बीच, दो संपर्क तलों के बीच, दो संपर्क तलों के बीच लगने वाला सीमांत घर्षण बल, सीमांत घर्षण बल अभिलंब प्रतिक्रिया बल के अनुक्रमानुपाती होता है। दो संपर्क तल के बीच लगने वाला सीमांत घर्षण बल <coughs> अभिलंब प्रतिक्रिया बल के अनुक्रमानुपाती होती है। अभिलंब प्रतिक्रिया बल के अनुक्रमानुपाती होती है। ये हो गया आपका स्टार्ट। ठीक है, दो संपर्क तल के बीच में लगने वाला जो सीमांत घर्षण बल है अभिलंब प्रतिक्रिया बल के अनुक्रमानुपाती होता है। ठीक है, यदि सीमांत घर्षण बल, यदि सीमांत घर्षण बल लिमिटिंग फ्रिक्शन फोर्स एफ तथा अभिलंब प्रतिक्रिया बल, अभिलंब प्रतिक्रिया बल आर हो तो इसके अनुसार जो ऊपर लाइन था उसके अनुसार दो संपर्क तलों के बीच लगने वाला सीमांत घर्षण बल अभिलंब प्रतिक्रिया बल के अनुक्रमानुपाती होती है। ठीक है, अभी हमने कहा कि सीमांत घर्षण बल मान लो एफ है, अभिलंब प्रतिक्रिया बल आर है, तो इस लाइन के अनुसार हो जाएगा एफ प्रपोजनल आर, आर अभिलंब प्रतिक्रिया बल है, अनुक्रमानुपाती होता है, ये ज़्यादा होगा तो ये भी ज़्यादा होगा, ये ज़्यादा होगा तो ये भी ज़्यादा होगा, ये कम तो ये कम, ये कम तो ये कम, इसका मतलब ये होता है इस चिन्ह का मतलब। ठीक है, समझ में आया, अनुक्रमानुपाती होती है। अब क्या करेंगे हम, इसको चेंज करेंगे तो ये हो जाएगा एफ इक्वल टू, या ऐसा लिखते हैं इसको एफ, ये हो जाएगा R F upon R equal to एक नियतांक। ठीक है, एक नियतांक है ये R F equal to F upon R equal to एक नियतांक हो गया। ये जो नियतांक है इस नियतांक को दोनों संपर्क तलों के घर्षण गुणांक अर्थात कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन कहते हैं। ठीक है, ये जो नियतांक है इसी को दोनों संपर्क तलों का घर्षण गुणांक कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन कहते हैं। मैं इसी के आगे लिख देता हूँ, यही है कोएफिशिएंट, कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन। ठीक है, इस कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन को म्यू से प्रदर्शित करते हैं। किससे प्रदर्शित करते हैं? म्यू से प्रदर्शित करते हैं। कहने का मतलब कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन मतलब घर्षण गुणांक मिल गए आपको, म्यू से प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हो जाएगा एक नियतांक, इसको हम संभाल के सुधार के लिखते हैं सीमांत घर्षण गुणांक म्यू इक्वल टू, ये है सीमांत घर्षण गुणांक, ऐसा शॉर्टकट में लिखा हूँ। सीमांत घर्षण गुणांक म्यू इक्वल टू हो जाएगा, एफ क्या था? सीमांत घर्षण बल था, एफ क्या था? सीमांत घर्षण बल था। क्या था एफ? सीमांत घर्षण बल था। और आर क्या है? अभिलंब प्रतिक्रिया बल। क्या है? अभिलंब प्रतिक्रिया बल, ये एफ है, ये आर है। क्लियर है, समझ गए होंगे आप। म्यू इक्वल टू आपको मिल रहा है F, sorry, mu equal to F upon R मिल गया आपको, ठीक है। यही है घर्षण गुणांक। इसके बेस पे आप इसको परिभाषित कर सकते हैं कि सीमांत घर्षण बल, ठीक है ना, सीमांत घर्षण बल <clears throat> एफ अभिलंब प्रतिक्रिया बल के अनुपात को घर्षण गुणांक म्यू कहते हैं। फिर से रिपीट कर रहा हूं, सीमांत घर्षण बल एफ अभिलंब प्रतिक्रिया बल आर, ठीक है, के अनुपात को घर्षण गुणांक या म्यू कहते हैं। क्लियर हुआ? तो ये हो गया first point, coefficient of friction, ठीक है। सेकेंड पॉइंट में जा रहा हूं मैं, angle of friction. <clears throat> किसमें? Angle of friction. Second point, angle of friction. तो देखिए angle of friction क्या होता है। सीमांत संतुलन की अवस्था में घर्षण बल, फ्रिक्शन फोर्स, अर्थात लिमिटिंग फ्रिक्शन फोर्स ऐसा कहूंगा मैं, सीमांत संतुलन की अवस्था में लिमिटिंग फ्रिक्शन फोर्स तथा अभिलंब प्रतिक्रिया बल के परिणामी बल एवं अभिलंब प्रतिक्रिया बल के बीच के कोण को घर्षण कोण कहते हैं। क्या कोण कहते हैं? घर्षण कोण कहते हैं, ठीक है। अब देखो ये जो angle of friction है इसको इस प्रकार से हम आगे बढ़ाते हैं। यहाँ से मैं डिवाइड कर देता हूँ। <clears throat> अभी अभी मैंने कहा कि सीमांत संतुलन की अवस्था में घर्षण बल, <clears throat> घर्षण बल, सीमांत घर्षण बल तथा अभिलंब प्रतिक्रिया बल, अभिलंब प्रतिक्रिया बल के परिणामी बल एवं अभिलंब प्रतिक्रिया बल के बीच के कोण को, अभिलंब प्रतिक्रिया बल हो गया के, के परिणामी बल एवं अभिलंब प्रतिक्रिया बल के बीच के कोण को, बीच के कोण को घर्षण कोण कहते हैं, angle of friction कहते हैं। क्या कहेंगे इसको? Angle of friction कहते हैं। क्लियर है? Angle of friction कहेंगे इसको। घर्षण बल, सीमांत घर्षण बल कह सकते हैं आप इसको, एफ अभिलंब प्रतिक्रिया बल आर के परिणामी बल एवं अभिलंब प्रतिक्रिया बल के बीच के कोण को हम लोग घर्षण कोण कहेंगे, ठीक है ना। क्या कोण कहेंगे? घर्षण कोण कहेंगे। देखिए अब मैंने चर्चा किया था, ये तो परिभाषा हो गया, आपको परिभाषा समझ में आ गया होगा। अब मैंने कहा था कि दोनों में relation, coefficient of friction, angle of friction में क्या रिलेशन है, वो मैं रिलेशन बताऊंगा अब आगे। रिलेशन बिटवीन और relationship Relation or relationship between coefficient of friction and angle of friction, घर्षण गुणांक और घर्षण कोण में संबंध। उसके लिए क्या करते हैं हम, माना <clears throat> कि एक क्षैतिज तल ए बी बना देता हूं मैं यहां पर, यहां पर एक क्षैतिज तल है यहां पर, ठीक है, ये ए बी क्षैतिज तल है। माना कि एक क्षैतिज तल ए बी, देखो ए बी एक क्षैतिज तल है, ठीक है। इस क्षैतिज तल ए बी पर एक आयताकार हम ठोस रख देते हैं। क्या रख देते हैं? एक ठोस को रख देते हैं हम, ये रख दिए, एक आयताकार ठोस को रख देते हैं, ठीक है। ठोस का भार W ऊर्ध्वाधर नीचे दिशा में, जाहिर सी बात है इसको हमने रखें तो इसका भार कहाँ जाएगा? नीचे की तरफ जा रहा है, सेंटर से, इसके सेंटर से ये नीचे की तरफ भार लग रहा है W। ठोस का भार ऊर्ध्वाधर नीचे की दिशा में W, ठीक है ना, W की ओर कार्य करता है तथा मतलब नीचे की ओर कार्य करता है। इसके ठीक विपरीत अभिलंब प्रतिक्रिया बल आर ऊर्ध्वाधर दिशा में ऊपर की ओर कार्य करता है, ये ऊपर की ओर ऊर्ध्वाधर दिशा में अभिलंब प्रतिक्रिया बल काम करता है आर। समझ में आ गया? समझ में आ गया? ये हो गया, हमने एक क्षैतिज तल लिया ए बी, इस क्षैतिज तल में <clears throat> इस क्षैतिज तल में एक ठोस वस्तु हमने रख दिया। ये जो ठोस वस्तु है आ, इसका जो भार है W ऊर्ध्वाधर दिशा में नीचे की ओर कार्य करता है। इस पर लगने वाला जो अभिलंब प्रतिक्रिया बल है वो आर ऊर्ध्वाधर ऊपर की दिशा में कार्य करता है। माना कि ठोस पर क्षैतिज दिशा में एक बल लगाया जाता है, माना कि इस ठोस पर इसी क्षैतिज दिशा में एक बल लगाते हैं, बल लगाते हैं, ठीक है, क्षैतिज दिशा में एक बल P लगाते हैं। आप क्या लगाते हैं? एक बल P लगाते जाते हैं। तब बल P का परिणाम इतना है कि वह ठोस को गति प्रारंभ करने की स्थिति में ले आता है। मतलब बल इतना लगाते हैं कि इस ठोस को गति प्रारंभ करने की स्थिति में ले आते हैं। तब क्या होगा? <clears throat> अरे इधर इसको इधर खींचता हूँ, ठीक है, इसको इधर खींच रहा हूँ ना, ये इधर बल लगाते हैं क्योंकि ये लिखा हुआ है इसलिए थोड़ा सा बनाने में कंफ्यूज होता, इसलिए मैं यहाँ पर बना रहा हूँ, ठीक है। अब क्या हो रहा है, ये नीचे की ओर जो बल लग रहा है, ऊपर की ओर बल लग रहा है और ये क्षैतिज तल हो गया, ठीक है। इसमें हमने कहा कि इस पर एक बाह्य बल क्षैतिज दिशा में P लगाते हैं, तो P बल का परिणाम इतना होता है कि ठोस को गति प्रारंभ करने की स्थिति में ले आता है, गति प्रारंभ करने की स्थिति में ले आता है। इस दौरान क्या होता है, इस स्थिति में बल P की दिशा के विपरीत सीमांत घर्षण बल F संपर्क तल पर कार्य करने लगता है, ठीक है ना। इस स्थिति में क्या होगा, बल P की दिशा के विपरीत सीमांत घर्षण बल F संपर्क तल पर कार्य करने लगता है। कहां पर कार्य करने लगता है? इसके संपर्क तल पर कार्य करने लगता है। कौन सा बल कार्य करने लगता है? सीमांत घर्षण बल, जिसकी चर्चा हम पहले ही कर चुके हैं। क्लियर है, समझ में आया? तो घर्षण गुणांक की परिभाषा से अभी अभी हमने घर्षण गुणांक की परिभाषा पढ़ा। घर्षण गुणांक की परिभाषा क्या था? दो संपर्क तलों के बीच लगने वाला सीमांत घर्षण बल अभिक्रिया अभिलंब प्रतिक्रिया बल के अनुक्रमानुपाती होता है। तो घर्षण गुणांक बराबर घर्षण गुणांक बराबर, घर्षण गुणांक मतलब म्यू इक्वल टू, सीधा डायरेक्टली मैं लिख देता हूँ, सीमांत घर्षण बल एफ अपान आर अभिलंब प्रतिक्रिया बल, मैंने एक साथ लिख दिया है ना, बार बार थ्योरी और फिर उसका व्यंजक लिखने से अच्छा मैंने एक साथ लिख दिया, ठीक है ना। ये हो गया घर्षण गुणांक की परिभाषा से, ठीक है। अब क्या कहते हैं कि माना कि बलों एफ और आर का परिणामी बल एस है, ठीक है, एफ और आर का परिणामी बल एस है का मतलब एफ बल कहाँ लग रहा है, एफ किसको बोलते हैं, सीमांत घर्षण बल को। अभिलंब, अभिलंब प्रतिक्रिया बल क्या है, आर है। अभिलंब प्रतिक्रिया बल क्या है, आर है। तो दोनों का परिणामी बल क्या हो रहा है, परिणामी बल मतलब दोनों एक बल लगा रहा है, उस बल को हम लोग कहते हैं परिणामी बल। इस दोनों के परिणामी बल को हम लोग कह रहे हैं एस। क्या कह रहे हैं, एस। क्लियर है। फिर यहाँ पर नोट करा देता हूँ आपको, माना कि बलों किस कौन कौन से बल है, एफ व आर का परिणामी बल एस है। क्या है, एस है। दोनों का परिणामी बल क्या है, एस है। तो परिणामी बल एस तथा प्रतिक्रिया बल आर के बीच का कोण, कौन सा बल है ये, परिणामी बल एस अभिलंब प्रतिक्रिया बल आर के बीच का कोण थीटा है। क्या है, थीटा है। समझ में आया? परिणामी बल एफ ए सॉरी एस और अभिलंब प्रतिक्रिया बल के बीच का बना कोण थीटा है। परिणामी बल एस व आर के बीच बना कोण, क्या कोण बना, थीटा। कोण थीटा है। समझ में आया, क्या है, थीटा है। अतः थीटा ही घर्षण कोण होगा। अतः थीटा घर्षण कोण है। कौन सा कोण है, घर्षण कोण है, घर्षण कोण, या इसको बोलते हैं angle of friction. अभी अभी हमने कहा था ना कि घर्षण बल तथा अभिलंब प्रतिक्रिया बल के परिणामी बल, देखो परिणामी बल हमने निकाला एस, ठीक है ना, एवं अभिलंब प्रतिक्रिया बल आर के बीच के कोण को angle of friction कहते हैं। थ्योरी मैंने बताया था, याद करें थ्योरी ये लिखा हुआ है। घर्षण बल, घर्षण बल एफ अभिलंब प्रतिक्रिया बल के परिणामी बल, अभिलंब प्रतिक्रिया घर्षण बल और अभिलंब प्रतिक्रिया बल के परिणामी बल क्या है, एस है, एवं अभिलंब प्रतिक्रिया बल आर के बीच का कोण घर्षण कोण है। अतः ये घर्षण कोण है। क्लियर है। परिणामी बल जो एस है को दो घटकों में हम बांट देते हैं। परिणामी बल एस को दो घटकों में वियोजित करने पर, क्या करने पर, वियोजित करने पर, वियोजित किया जा सकता है या वियोजित करने पर, ऐसा भी लिख सकते हैं आप, ठीक है ना। वियोजित करने पर क्या हो जाएगा, दो स्थिति इसमें बनेगी। पहला स्थिति इसमें बनेगा क्षैतिज घटक, क्षैतिज घटक एस क्षैतिज घटक एस परिणामी बल, मतलब एस को दो भागों में हम वियोजित कर रहे हैं, बांट रहे हैं, तो ये हो जाएगा एस छोटा है, जया छोटा है, कोण छोटा है, तो साइन थीटा जो घर्षण बल एफ की दिशा में है, एफ की दिशा में, ठीक है। ये हो गया पहला कंटेंट, पहला भाग, क्षैतिज घटक एस परिणामी बल साइन थीटा जो कि घर्षण बल एफ की दिशा में है। सेकंड आता है ऊर्ध्वाधर घटक, ऊर्ध्वाधर घटक, ऊर्ध्वाधर घटक एस कॉस थीटा जो अभिलंब प्रतिक्रिया बल की दिशा में है, एस कॉस थीटा जो अभिलंब, अभिलंब प्रतिक्रिया बल आर की दिशा में है, आर की दिशा में है। समझ में आ गया? अतः हम यहां से एक व्यंजक डिस्कवर करने जा रहे हैं जो बल की दिशा है, घर्षण बल की दिशा है, पहले घटक में F इक्वल टू हो जाएगा S S sine theta. Clear है? पहले घटक में क्या हो जाएगा, F equal to S sine theta, ठीक है। तथा ये जो दो अवयवी भाग में वियोजित, दो वियोजित भाग है परिणामी बल एस के, उसके, तथा आर बराबर क्या हो जाएगा, एस कॉस थीटा, ठीक है ना। एफ एस साइन थीटा बराबर आर बराबर एस कॉस थीटा हो गया। क्लियर है? अब ये जो <coughs> आपको मान मिल रहा है, ठीक है, ऊपर हमने एक डिस्कवर किया था mu equal to F upon R, इसको हम समीकरण पहला मानते हैं। इस समीकरण पहला में घर्षण गुणांक में हम मान रखते हैं यदि, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, F equal to S sine theta, ठीक है, मान रखेंगे हम लोग F equal to S sine theta, S sine theta upon R equal to S cos theta. Clear है? कब? जब एफ अपान आर हो तब घर्षण गुणांक बराबर। क्लियर है? अब ये क्या हो जाएगा, यहां से देखिए एस और एस कैंसिल, बचा क्या, sine theta upon cos theta equal to, आपको पता है त्रिकोणमितीय अनुपात के अनुसार टेन थीटा होता है, टेन थीटा होता है। क्लियर है? टेन थीटा होता है, साइन थीटा अपन कॉस थीटा बराबर टेन थीटा होता है। ठीक है, यहाँ पर इसको समीकरण दो मान लेते हैं। अब समीकरण और <clears throat> एक और दो से, तो म्यू बराबर अभी हमने डिस्कवर किया टेन थीटा, म्यू बराबर एफ अपन आर था, एफ अपन आर को हमने सॉल्व किया, एक हिस्से को राइट हैंड साइड को आया टेन थीटा, तो ये क्या हो गया, तो समीकरण एक व दो से, समीकरण एक और दो से क्या है, एक और दो में mu equal to F upon R. अभी F upon R equal to हमने निकाला tan theta right hand side को, तो म्यू बराबर हो जाएगा टेन थीटा। म्यू बराबर क्या हो गया, टेन थीटा। ये निकाल ली हमने, ये संबंध है, अब वो अभिष्ट संबंध है जिसकी चर्चा हम कर रहे थे। अर्थात जो घर्षण गुणांक होता है उसका मान घर्षण कोण की स्पर्श ज्या के बराबर होता है। जो घर्षण गुणांक होता है घर्षण कोण की स्पर्श ज्या के बराबर होता है। आप यहाँ पर लिखेंगे अतः घर्षण गुणांक का मान घर्षण कोण की स्पर्श ज्या के बराबर होता है, ये लिखना जरूरी है। इसके बाद तब वो सिद्ध होता है। क्लियर है? <coughs> ये यहाँ वो अभिष्ट संबंध जो घर्षण गुणांक और <coughs> किसमें था, घर्षण कोण में। क्लियर है, समझ गए? उसके बाद में आता है <coughs> एंगल ऑफ रिपोज के बारे में मैं चर्चा किया था। एंगल ऑफ रिपोज भी मैं बताऊंगा आपको इस वीडियो में करके। एंगल ऑफ रिपोज देखेंगे, ठीक है। मैं इसको यहाँ से ऐसा पैक्ड कर देता हूँ, ये ऐसा मुझे यहाँ पर एंगल ऑफ रिपोज बताना है आपको, ठीक है। तो देखिए angle of repose, angle of repose, विराम कोण बोलते हैं जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, विराम कोण कहते हैं, ठीक है। <clears throat> यहाँ पर मैं ज़्यादा स्पेस नहीं है तो मैं यहाँ पर बोल, बोलूँगा ज़्यादा, ध्यान रखेंगे। यदि कोई वस्तु यदि आ, किसी नत समतल पर रखी है, ठीक है ना, कोई वस्तु है जो नत समतल पर रखी है, ये देखिए ये नत समतल वाला पोजीशन, कौन सा पोजीशन, नत समतल वाला पोजीशन। इस जगह पर कोई वस्तु रखी है, ऐसा एक ठोस रखे हमने, एक आयताकार गुटका रख दिए, समझ लीजिए ऐसा एक ठोस हमने रख दिए। नत समतल की स्थिति में है ये, कौन सी स्थिति में है, नत समतल पर रखी कोई वस्तु ठीक फिसलने की, फिसल नहीं रही है, ठीक फिसलने की स्थिति में होती है, ठीक है। तो नत समतल का क्षैतिज तल के साथ बनाया हुआ कोण, नत समतल का क्षैतिज तल के साथ बनाया हुआ कोण, ये क्लियर है। अब इसको नाम दे देते हैं बी सी। इस नत समतल का क्षैतिज तल के साथ बनाया हुआ कोण विराम कोण कहलाता है। क्या कहलाता है, विराम कोण कहलाता है। क्लियर है? मैंने जो थ्योरी कहा, यदि किसी नत समतल पर रखी कोई वस्तु ठीक फिसलने की स्थिति में होती है तो नत समतल का क्षैतिज तल के साथ बना हुआ कोण विराम कोण कहलाता है। क्या कोण कहलाता है? विराम कोण अल्फा कहलाता है।
क्लियर है? माना अब यहाँ से हम लोग वो व्यंजक की तरफ जा रहे हैं। माना कि एक वस्तु नत समतल झुके हुए तल ए बी पर रखी गई है, ये एक तल है ए बी, झुकी हुई तल ए बी पर रखी गई है, ठीक है। नत समतल का क्षैतिज तल के साथ झुकाव इतना है, इतना झुकाव रहता है ये कि ठीक वस्तु फिसलने की स्थिति में, फिसल नहीं रही है, ठीक फिसलने की स्थिति में है, अर्थात वस्तु सीमांत संतुलन की स्थिति में है। माना कि क्षैतिज तल, झुका हुआ तल ए बी क्षैतिज तल ए सी के साथ अल्फा कोण बनाता है। कौन सा कोण बनाता है? अल्फा कोण बनाता है। माना वस्तु का भार डब्लू, माना वस्तु का भार यहाँ पर होना चाहिए डब्लू, लेकिन यहाँ पर हम बोलेंगे माना वस्तु का भार एम जी है, एम मास को दर्शाता है, भार को दर्शाता है, ठीक है। ये सेंटर पॉइंट हो गया, तो ये बिल्कुल ऐसा सीधे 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 नीचे, ठीक है। माना कि वस्तु का भार क्या है, स्मॉल एम जी, जी गुरुत्वीय त्वरण को दर्शाता है, एम उसके वजन को दर्शाता है। क्लियर है, समझ में? जो ऊर्ध्वाधर दिशा में नीचे की ओर कार्य करता है और भार एम जी के दो घटक में वियोजित किया जा सकता है। इस भार को हम एम जी के दो घटकों में वियोजित कर सकते हैं। कैसे कैसे कर सकते हैं, देखिए। पहला, पहला दो घटक, जैसे इसमें, अ, एस को परिणामी बल को वियोजित किया था ना, यहाँ पर भी एम जी को दो घटकों में वियोजित कर सकते हैं। एक को हम कर सकते हैं एम जी कॉस अल्फा, ठीक है, तल ए बी के लंबवत नीचे की ओर, ए बी के लंबवत नीचे की ओर, कौन सी ओर, नीचे की ओर, ठीक है, M G cos alpha, M G cos alpha नीचे की ओर, अर्थात नीचे की ओर बल लगा रहा है। ये किस ओर बल लगा रहा है, नीचे की ओर बल लगा रहा है, तो ये हो गया बल, ठीक है, ये हो गया M G cos alpha. Clear है, समझ में आ गया। ये ऊपर की ओर कौन सा बल लग रहा है, इसमें अभिलंब प्रतिक्रिया बल लग रहा है। कौन सा बल लग रहा है, अभिलंब प्रतिक्रिया बल लग रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर होगा सीधा सीधा इसका परिणामी बल एस, ठीक है। दोनों के बीच में जो कोण बनता है ये होगा थीटा। पहले बढ़ चुके परिणामी बल और आर के बीच में थीटा कोण बनता है, यहाँ पर पढ़े थे ना, परिणामी बल एस और प्रतिक्रिया अभिलंब प्रतिक्रिया बल के बीच जो कोण बनता है वो थीटा कहलाता है। क्लियर है। तो पहला घटक हो गया एम जी कॉस अल्फा, और दूसरा घटक इसका होता है एम जी साइन अल्फा, ठीक है। ये जो एम जी साइन अल्फा होगा, ये M G sine alpha A B के समानांतर नीचे की ओर होगा, इस ओर ए बी के समानांतर नीचे की ओर एम जी साइन अल्फा, ठीक है। ये हो जाएगा तल ए बी के समांतर या समानांतर नीचे की ओर, इस ओर नीचे की ओर, नीचे की ओर। क्लियर है, ठीक है। माना कि सीमांत घर्षण बल एफ, माना कि सीमांत घर्षण बल एफ और अभिलंब प्रतिक्रिया बल आर ठीक है ना, माना कि सीमांत घर्षण बल F, अभिलंब प्रतिक्रिया बल आर, मतलब इसमें जो सीमांत घर्षण बल जो लग रहा है वो किधर लग रहा है जानते हो, इस ओर लग रहा है। इसको बोलेंगे हम F equal to mu R बोलेंगे, F equal to mu R, याद रखेंगे इस हिस्से को याद रखना, मतलब ये नत समतल की स्थिति में रखा है, फिसल नहीं रहे, बस फिसलने की कगार पर है। इसलिए यहाँ पर माना कि सीमांत घर्षण बल F तथा अभिलंब प्रतिक्रिया बल आर है। घर्षण बल F और तल ए बी के समानांतर ऊपर की ओर लगता है। घर्षण बल F तल ए बी के समानांतर, जो घर्षण बल है तल ए बी के समानांतर ऊपर की ओर लगता है। कहाँ लगता है? ऊपर की ओर लगता है। तो अभिलंब प्रतिक्रिया बल आर, अभिलंब प्रतिक्रिया बल आर तल ए बी के लंबवत ऊपर की ओर कार्य करता है, ठीक है ना, तल ए बी के लंबवत ऊपर की ओर कार्य करता है। तो संतुलन की स्थिति में, अर्थात वो ठीक फिसलने की स्थिति में है, तब तल ए बी के समानांतर बल को बराबर करने पर, तल ए बी के समानांतर बल को बराबर करने पर एक बल हो जाएगा F equal to M G sine alpha और दूसरा हो जाएगा F equal to M G cos alpha. ठीक है, आप चाहो तो इसको समीकरण पहला मान सकते हो, इसको दूसरा मान सकते हो। क्लियर है, समझ में आया? तथा तल ए बी के लंबवत बलों को बराबर करने पर, तो ये हो जाएगा <clears throat> पहला F equal to M G sine alpha जो आया है, एम जी साइन अल्फा तथा तल ए बी के लंबवत बलों को जब हम बराबर करते हैं तो हो जाएगा F equal to M G cos alpha. ये जो होगा F equal to M G cos alpha, ये तल को बराबर करने के बाद ये कन्वर्ट हो जाएगा आर में, अभिलंब प्रतिक्रिया बल एम जी कॉस अल्फा। ये देखो अभिलंब प्रतिक्रिया बल एम जी कॉस अल्फा, ये तो आर बराबर हो जाएगा यहाँ पर एम जी कॉस अल्फा, याद रखेंगे आप, ठीक है ना। ये दोनों घटक एफ बराबर M G sine alpha, M G sine alpha नीचे की तरफ, ये नीचे की तरफ, और ऊपर अभिलंब प्रतिक्रिया बल जो लग रहा है उसके अपोजिट दिशा में M G cos alpha, R equal to अभिलंब प्रतिक्रिया बल R equal to M G cos alpha होगा। ठीक है, समीकरण एक में समीकरण दो का भाग देने पर समीकरण एक, समीकरण एक व दो से मैं लिख रहा हूँ डायरेक्टली। अब इसको मैं ऐसे लिखता हूँ, F upon R equal to हो जाएगा M G sine alpha upon M G cos alpha. ठीक है, अब सिंपल है, क्या क्या कटेगा दिख, दिख रहा है आपको, M G M G alpha alpha, बचा क्या, साइन अपान कॉस बचा। ठीक है, आपको पता है साइन अपान कॉस बचा का मतलब होता है ये टेन थीटा होता है। क्या होता है, टेन थीटा होता है। क्लियर है। तो यहाँ पर एफ अपान आर का मान क्या आया, आपको पता है एफ अपान आर बराबर क्या होता है, ये म्यू होता है। म्यू क्या है, सीमांत घर्षण गुणांक है ये, याद रखना। F upon R equal to क्या होता है, म्यू, सीमांत घर्षण गुणांक। ठीक है, म्यू बराबर क्या आया, पहले भी आया था अभी भी आया, टेन थीटा आ गया। ठीक है, थीटा जहां पर थीटा इक्वल टू क्या है, फ्रिक्शन एंगल।
फ्रिक्शन एंगल या angle of friction है। क्लियर है, समझ में आया? तो यहाँ पर देखिए फ्रिक्शन ऑफ जो एंगल आया, angle of friction जो आया है यहाँ पर, तो ये हो गया टेन थीटा। देखो ध्यान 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 से, टेन थीटा, ठीक है। पहले आपने निकाला था इससे पहले टेन अल्फा, अभी अभी आपने निकाला टेन अल्फा, यहाँ पर क्या आया टेन अल्फा, ऐसा लिख सकते हैं आप इसको, ठीक है, टेन अल्फा लिख सकते हैं इसको। यहाँ पर क्या आ रहा है, टेन अल्फा आ रहा है, ठीक है ना। पहले आ, आ, इसको आप आ, कैंसिल कर सकते थे, लेकिन इस राशि को आपको बचा के रखना क्योंकि ये एंगल को दर्शा रहा है, ठीक है। तो ये हो गया टेन अल्फा, तो यहाँ पर आया टेन थीटा बराबर F upon R equal to mu होता है, और म्यू का मान वहाँ पर भी होता है टेन अल्फा। तो यहाँ पर टेन से टेन क्लियर, बचेगा थीटा इक्वल टू अल्फा, ये आ गया theta equal to alpha. Clear है? अर्थात जब वस्तु नत समतल पर रखी गई है, अर्थात वो सीमांत संतुलन की स्थिति में होती है, तो घर्षण कोण, कौन से कोण, घर्षण कोण, घर्षण कोण मतलब थीटा, घर्षण कोण मतलब थीटा, विराम कोण अल्फा के बराबर होता है। फिर से वन सेकेंड आई रिपीट, यदि नत समतल पर कोई वस्तु रखी है अर्थात सीमांत संतुलन की स्थिति में रखी गई है, तो उसका घर्षण कोण थीटा विराम कोण अल्फा के बराबर होगा। क्लियर है? उम्मीद करता हूं कि आज का ये कंटेंट आपको क्लियरली समझ में आया है। कोई क्वेरीज होगा, कोई सवाल होगा तो आप मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में, क्लास के दौरान भी आप उससे चर्चा कर सकते हैं। पसंद आया हो तो लाइक करें, वीडियो को शेयर जरूर करें। पहली बार आए चैनल पर तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि नए आने वाले वीडियो की जानकारी आपको लगातार मिलते रहे, तुरंत मिलता रहे। ठीक है, आज की वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो फिर से लेके आऊँगा। Thank you so much.